गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य को कभी भी अहंकार नहीं करना चाहिए. अहंकार मनुष्य से वह सब करवाता है जो उसके लिए सही नहीं है. अंत में यह अंहकार ही उसके विनाश का कारण बनता है. इसलिए जीवन में जितना जल्दी हो सके अपना अहंकार त्याग देना चाहिए गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि किसी भी इंसान का पतन उस समय शुरू हो जाता है जब वो अपनों को गिराने की सलाह गैरों से लेना शुरू कर देता है गीता में लिखा है सरल व्यक्ती के साथ किया गया छल आपकी बर्बादी के सारे द्वार खोल देता है चाहे आप कितने भी बड़ी शत्रंच के खिलाडी क्यों ना हो लेकिन सरल व्यक्ती के साथ किये गए छल के परिनाम आपको भुगतने ही पड़ेंगे श्रीकृष्ण कहते हैं कि इस धर्ती पर कर्मों की चपेट से न तो कोई बचा है और ना ही बचेगा जिसने जैसा किया है उसे वैसा भरना ही होगा आज नहीं तो कल उसके कर्म उसके सामने जरूर आएंगे श्री कृष्ण के अनुसार किसी का साथ ना मिलने पर कभी भी निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि कोई दे या ना दे, इश्वर हर मुश्किल घड़ी में साथ देता है गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि जब आत्याचारों को मुस्कुरा कर सहा जाता है तो उस इनसान का बदला भगवान स्वया लेते हैं इसलिए किसी भी परिस्थिती में मुस्कुराना नहीं छोड़ना चाहिए बीते कल और आने वाले कल की चिंता नहीं करनी चाहिए क्योंकि जो होना है वही होगा जो होता है अच्छा ही होता है इसलिए वर्तमान को आनंद के साथ जिना चाहिए और वर्तमान को सुधार लेने से भविश्य अपने आप सुधर जाता है नाम, पद, प्रतिष्ठा, संप्रदाय, धर्म, स्त्रिया, पुरुष हम नहीं है और न यह शरीर हम है यह शरीर अगनी, जल, बायू, प्रित्वी, आकाश से बना है और इसी में मिल जाएगा लेकिन आत्मा स्थिर है और हम आत्मा है आत्मा कभी न मरती है, न इसका जन्म है, और न मृत्यू आत्मभाव में रहना ही मुक्ती है परिवर्तन संसार का नियम है यहां सब बदलता रहता है इसलिए सुखदुख, लाभानी, जैपराजय, मानअपमान आदी में भेदों में एक भाव में स्थित रहकर हम जीवन का आनंद ले सकते हैं अपने क्रोध पर काबू रखें क्रोध से भ्रम पैदा होता है और भ्रम से बुद्धी विचलित होती है इससे स्मृती का नाश होता है और इस प्रकार व्यक्ती का पतन होने लगता है क्रोध कामवासना और भय ये हमारे शत्रू है गीता में श्री कृष्ण ने बुद्धिमान व्यक्ती की पहचान बताई है इसके अनुसार सबसे समझदार और स्थिर बुद्धी वाला व्यक्ती वही है जो सफलता मिलने पर अहंकार में नहीं आता और विफलता मिलने पर गम में नहीं डूब जाता गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि समय कभी एक जैसा नहीं रहता जो दूसरों को बेवज रुलाते हैं उन्हें भी रोना पड़ता है जो दूसरों को दुख देते हैं आगे चल कर उन्हें भी दुख भोगना पड़ता है श्री कृष्ण कहते हैं कि केवल डर्पोक और कमजोर ही चीजों को भाग्य पर छोड़ते हैं लेकिन जो मजबूत और खुद पर भरोसा करने वाले होते हैं, वे कभी भी नेती या भाग्य पर निर्भर नहीं करते। गीता के अनुसार सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा मत बनो, वो परमात्मा आपको बाहर से नहीं बलकी भीतर से भी जनता है। इसलिए कोई भी बदलाव पूरी तरह से स्वन्य के लिए होना चाहिए। आप खुश है या दुखी यह दोनों आपके विचारों पर निर्भर है। अगर आप प्रसन रहना चाहते हैं, तो आप हर हाल में प्रसन ही रहेंगे। अगर आप अपने मन में बार-बार नकारात्मक विचार लाएंगे, तो आप दुखी ही होंगे। विचार ही हर व्यक्ति का शत्रू और मित्र होता है। श्री कृष्ण कहते हैं, किसी के साथ चलने से ना तो कोई खुशी मिलती है, और ना ही लक्षर इसलिए मनुष्य को सदैव अपने कर्मों पर विश्वास करते हुए अकेले चलते रहना चाहिए। गीता में श्री कृष्ण ने कर्मयोग, भक्तियोग और ज्यानियोग को ही कल्यान का प्रमुक साधन बताया है। कर्म के प्रवाह से संबंध का तूट जाना ही जीवन का लक्ष है, और यह लक्ष उपर्युक्त तीनों मार्गों से प्राप्थ हो सकता है। तू दोस्तों मेरा, यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं, साथ ही मेरे चैनल न्यू लाइफ स्टडी को भी सब्सक्राइब करें। जय राधे राधे!